इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे फैनकोड E C S T ten Malta के दोस्तों आज के मैच नंबर वन और दोस्तों मैच नंबर टू के बारे में। दोस्तों मैच नंबर वन और दोस्तों मैच नंबर टू दोनों ही दोस्तों सेम टीम का मैच है, बस दोस्तों आपको टाइम का फर्क मिलेगा। फर्स्ट मैच दोस्तों दोपहर के एक बजे से स्टार्ट होगा और सेकेंड मैच दोस्तों दोपहर के तीन बजे से स्टार्ट होगा। इस वीडियो में दोस्तों मैं दोनों मैच कवर करने वाला हूं और दोस्तों इस वीडियो में आपको जो प्लेयर स्टैट्स मिलेगा, जो दोस्तों आपको कॉम्बिनेशन मिलेगा दोस्तों आप दोनों मैच में यूज कर सकते हो। बस दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा, इस दोनों मैच से रिलेटेड दोस्तों मेरा जो फाइनल कॉम्बिनेशन होगा दोस्तों वो मैं आपके साथ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, क्योंकि दोस्तों देखो जो मैं अभी आपको कॉम्बिनेशन बताऊंगा उसमें दोस्तों यदि कोई प्लेयर नहीं खेलता है और साथ ही साथ दोस्तों जो मैंने आपको वीडियो में ट्रम्प कार्ड प्लेयर बताया जिनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, बाई चांस दोस्तों वो यदि खेलते हैं आज का मैच तो दोस्तों मेरा फाइनल टीम आप टेलीग्राम पर से ही पिक करना, ठीक ना। आप सभी लोग दोस्तों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए और जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूँ इस मैच से रिलेटेड उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले आपको नेक्स्ट टी टेन वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों आज के ही थर्ड टी टेन मैच का रहने वाला है, मिस मत करना दोस्तों, ठीक ना। बात कर लेते हैं दोस्तों हम लोग MTD और दोस्तों SWU के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों कॉम्बिनेशन बताने से पहले मैं सबसे पहले आपको पिच के बारे में बता देता हूं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा आज का जो पिच रहेगा वो दोस्तों बॉलिंग बेस रहेगा और यहाँ पे जो मैक्सिमम हेल्प मिलेगा वो दोस्तों फास्ट बॉलर को मिलेगा। That means दोस्तों आपके टीम में फास्ट बॉलर मैक्सिमम होने चाहिए। एक स्पिनर को दोस्तों आप एटलीस्ट ट्राई कर लेना, बट ज़्यादा स्पिनर ट्राई नहीं कीजिएगा क्योंकि दोस्तों इस वेन्यू पे स्पिनर को अभी तक किसी भी मैच में बहुत ज़्यादा विकेट नहीं मिले हैं। एवरेज स्कोर का दोस्तों बात करें तो एवरेज स्कोर दोस्तों इस मैच में आपका 80 और दोस्तों 100 के बीच में रहेगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों ये ऐसा वेन्यू है जहां दोस्तों एवरेज स्कोर बहुत ज़्यादा नहीं जाता है और इसका दो सिंपल सा रीजन है। एक तो दोस्तों यहाँ का जो विकेट है वो बैट्समैन को कम फेवर करता है और बॉलर्स को बहुत ज़्यादा फेवर करता है। और सेकेंड जो रीजन है दोस्तों वो है दोस्तों यहाँ का ग्राउंड डायमेंशन। यहाँ का दोस्तों जो ग्राउंड का साइज है थोड़ा सा दोस्तों बड़ा साइज है as compare to other ground T ten का देखो तो। चलिए दोस्तों अब हम लोग बात कर ले कॉम्बिनेशन के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में दोस्तों इस मैच में आपके पास तीन अच्छे ऑप्शन है, तीनों ही दोस्तों अच्छे ऑप्शन है। इसमें से दोस्तों जो बेस्ट ऑप्शन रहेंगे वो रहेंगे दोस्तों ए कादिर और दोस्तों एस पसेल। ए कादिर दोस्तों आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। लास्ट ईयर दोस्तों ये सभी मैच में ओपनिंग कर रहे थे। रिकॉर्ड देखो तो अभी तक दोस्तों इन्होंने सत्रह मैच खेला है टी टेन में और दोस्तों दो रन स्कोर किए हैं। तो रिकॉर्ड दोस्तों एवरेज है, ऐसा नहीं है कि आउटस्टैंडिंग है और साथ ही साथ दोस्तों ये आपको विकेट कीपिंग भी करके देंगे। सेकेंड ऑप्शन का बात करें दोस्तों एस पटेल। एस पटेल दोस्तों एक टॉप ऑर्डर प्लेयर है जो दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देंगे, अच्छे प्लेयर है, टीम में कंसीडर कर सकते हो। और नीचे जो लास्ट ऑप्शन है दोस्तों सैम का, तो सैम दोस्तों आपको विकेट कीपिंग करेंगे और थर्ड राउंड बैटिंग करने आते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप रिकॉर्ड वाइज देखो तो दोस्तों जो सबसे बेस्ट रिकॉर्ड लगा है वो दोस्तों एक आदिर, जो दोस्तों आपको विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं और ओपनिंग भी कर रहे हैं। तो मेरे दोस्तों जो फर्स्ट चॉइस होंगे एक आदिर होंगे, लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे एस पटेल के भी साथ जा सकते हो जो दोस्तों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं। विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं इसलिए दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ राइट now. आप दोस्तों ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो दोस्तों ग्रैंड लीग में सैम को जरूर ट्राई कर सकते हो और ऐसे कॉम्बिनेशन में करना जिसमें दोस्तों आप MTD के स्टार्टिंग के तीन बैट्समैन को ड्रॉप कर रहे हो, तब दोस्तों इनका बैटिंग आएगा तो ये तो आपको विकेट कीपिंग से पॉइंट देंगे ही, बैटिंग आया तो दोस्तों ये आपको बैटिंग से भी पॉइंट देंगे। तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों ग्रैंड लीग में ट्राई कीजिएगा, स्मॉल लीग में एक आदि नहीं तो एस पटेल, ठीक ना। चलिए दोस्तों बात कर ले हम लोग बैटिंग सेक्शन से, तो एस सेथी मस्ट इंपॉर्टेंट पिक है दोस्तों, किसी भी कॉम्बिनेशन से ड्रॉप मत करना। नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन दिखेगा ए खान। ए खान दोस्तों एक बहुत ही शानदार ऑलराउंडर खिलाड़ी है जो दोस्तों आपको थर्ड राउंड बैटिंग करने आएंगे और दोस्तों एक से दो ओवर बॉलिंग करते हैं। और इस साल दोस्तों इनका जो रिकॉर्ड रहा है टी ट्वेंटी में बहुत ही आउटस्टैंडिंग रहा है। इस साल टोटल बारह मैच इन्होंने खेला है टी ट्वेंटी में और 276 रन बैटिंग से स्कोर किया और 12 मैच में 9 विकेट प्रोवाइड किए हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों एक अच्छे ऑलराउंडर खिलाड़ी है, टीम में आप ट्राई कर सकते हो। नीचे दोस्तों आपको ए अख्तर का ऑप्शन मिलेगा। ए अख्तर का दोस्तों मुझे रिकॉर्ड कुछ खास नहीं लगा है सच बोलूँ तो। देखो ना 76% जनता ने इन्हें टीम में रखा है, लेकिन दोस्तों राइट now मैं ड्रॉप करूंगा। रिकॉर्ड देखो तो दोस्तों अभी तक इस साल इन्होंने दो ही टी ट्वेंटी मैच खेले और उसमें दोस्तों मात्र 29 रन स्कोर किए और उसके बाद दोस्तों अभी तक इन्होंने टी टेन मैच नहीं खेला है और साथ ही साथ दोस्तों कोई भी डोमेस्टिक में अदर इन्होंने टूर्नामेंट भी नहीं खेला है। तो that's why दोस्तों इनका स्टैट्स उतना खास नहीं है इसलिए मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। हाँ, यदि आप सिलेक्शन परसेंटेज के हिसाब से टीम बना रहे हो तो आप रख सकते हो। नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन मिलेगा ए रबी। दोस्तों ए रबी का भी सेम प्रॉब्लम है, कुछ खास स्टैट्स नहीं है। अभी तक सात मैच इन्होंने टी टेन में खेले और मात्र दोस्तों फिफ्टी रन स्कोर किए हैं, तो आप इन्हें भी दोस्तों ड्रॉप करके चल सकते हो। नीचे से दोस्तों आप सी यूनिस को ट्राई कर सकते हो। सी यूनिस दोस्तों हमेशा ओपनिंग करते हुए आपको देखेंगे, रिकॉर्ड भी दोस्तों अच्छा है। अभी तक पंद्रह मैच इन्होंने टी टेन में खेला है, दो सौ रन स्कोर किए, एक अच्छे दोस्तों हार्ड हिटर ओपनर बैट्समैन है, टीम में कंसीडर आप कर सकते हो। और यदि दोस्तों आप सी यूनिस को किसी प्लेयर के साथ रोटेट करना चाहते हो तो दोस्तों आप ई थॉमस के साथ कर सकते हो। ई थॉमस दोस्तों एक बहुत ही शानदार फास्ट बॉलर है जो दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं। इस टूर्नामेंट में दोस्तों अभी तक देखो तो एक ही मैच खेले और उस मैच में दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए और एक विकेट आपको प्रोवाइड भी किए हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ठीक ना, इस दो प्लेयर पे यदि ये ई थॉमस खेलते तो आप इन पे भी रिस्क ले सकते हो। सिलेक्शन परसेंटेज हमेशा दोस्तों इनका कम ही रहता है, लेकिन आपके लिए दोस्तों गेम चेंजर हो सकते हैं इस मैच में। बात कर ले दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से, तो ऑलराउंडर सेक्शन से दो मस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे दोस्तों, एम नाजिर और दोस्तों आई अमीर। दोनों को दोस्तों आप सभी कॉम्बिनेशन में ट्राई कर सकते हो। बात करें दोस्तों एम नाजिर के बारे में, तो दोस्तों एक अच्छे शानदार स्पिन बॉलर है जो दोस्तों आपको दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करके देंगे और साथ ही साथ फोर्थ राउंड बैटिंग करने आते हैं। लेकिन बैटिंग से दोस्तों इनका कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन दोस्तों बॉलिंग से बहुत ही शानदार रिकॉर्ड है। और दोस्तों स्टार्टिंग के दोनों मैच में इस टूर्नामेंट में बहुत ही अच्छा बॉलिंग किया और फर्स्ट मैच में तो दोस्तों इन्होंने आपको दो विकेट भी प्रोवाइड किए। तो एक दोस्तों मस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, टीम में जरूर ट्राई करना, सिलेक्शन परसेंटेज बहुत हाई है। सेकेंड दोस्तों जो ऑप्शन है आई आमिर। आई आमिर दोस्तों एक बहुत ही शानदार ओपनर बैट्समैन है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। बॉलिंग तो दो ओवर ये कंप्लीट करते ही है और साथ ही साथ दोस्तों ये बैटिंग करने ओपन आते हैं और दोस्तों एक अच्छे हार्ड हिटर बैट्समैन है, टीम में कंसीडर भी कर सकते हो और साथ ही साथ दोस्तों आज इन्हें आप कैप्टन बीसी भी बना सकते हो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। फिर दोस्तों आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा यूला का। यूला का भी दोस्तों जो रिकॉर्ड है, एवरेज रिकॉर्ड है, बहुत ज़्यादा दोस्तों आउटस्टैंडिंग नहीं है। इस साल दोस्तों कंप्लीट इन्होंने बारह टी ट्वेंटी मैच खेले हैं, 76 रन दोस्तों इन्होंने आपको बैटिंग से प्रोवाइड किया और बॉलिंग से दोस्तों 12 मैच में 9 विकेट लिए हैं। तो ध्यान रखिएगा एक अच्छे दोस्तों क्वालिटी बॉलर है जो दोस्तों आपको कभी-कभी बैटिंग से स्कोर कर सकते हैं। 62% जनता ने इन्हें टीम में रखा है, आप सेफ जाना चाहते हो तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन मिलेगा एम जुबार। एम जुबार दोस्तों एक अच्छे बॉलर है, स्पिन बॉलर है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है दोस्तों इनके साथ, अभी तक दो मैच इन्होंने खेला है लेकिन दोस्तों दोनों मैच में एक एक ओवर बॉलिंग किए। फर्स्ट मैच में इन्हें दो विकेट मिल गया था एक ही ओवर में, सेकेंड मैच में विकेट नहीं मिला था। और मुझे दोस्तों आज जहां तक लग रहा है आज फिर से दोस्तों ये आपको एक ही ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, क्योंकि दोस्तों MTD के पास ऑलरेडी बहुत अच्छे अच्छे बॉलर है। तो ध्यान रखिएगा एम गुब्बार पे। राइट now दोस्तों मैं टीम में कंसीडर नहीं कर रहा हूं, लेकिन आप जाना चाहते हो दोस्तों तो आप 100% जा सकते हो, ठीक ना। नीचे दोस्तों आपको ऑप्शन में एक और खिलाड़ी का बताता हूं, एक गुल। एक गुल एक परसेंट सिलेक्शन है, मात्र दोस्तों एक परसेंट जनता ने इन्हें टीम में रखा है। खेलने का चांस मुझे कम लग रहा है, लेकिन दोस्तों यदि ये खेल जाए, आज का मैच खेले या दोस्तों जब भी किसी भी मैच में दोस्तों आपको ये दिख जाए तो एटलीस्ट दोस्तों आप एक दो ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन में जरूर ट्राई करना, क्योंकि दोस्तों इस प्लेयर का जो रिकॉर्ड है बहुत अच्छा है। इस साल दोस्तों इन्होंने 50 ओवर का एक मैच खेला था, उसमें 19 रन स्कोर किए थे और 3 विकेट प्रोवाइड किए थे। और दोस्तों ये फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आते हैं। टी टेन का दोस्तों रिकॉर्ड देखो तो अभी तक दोस्तों टी टेन में दो ही मैच इन्होंने खेला है, लेकिन दोस्तों दो मैच में 52 रन स्कोर किए बैटिंग से और एक विकेट दोस्तों अभी तक आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। तो टी टेन का भी दोस्तों रिकॉर्ड इनका बहुत अच्छा है और साथ ही साथ इस साल डोमेस्टिक में भी इन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है और मात्र एक परसेंट जनता ने इन्हें टीम में रखा है। ध्यान रखिएगा दोस्तों इस प्लेयर पे जब भी दोस्तों आपको टूर्नामेंट में खेलते हुए दिख जाए दोस्तों एटलीस्ट आप चार member ten member mini GL grand league में जरूर ट्राई कर सकते हो, ठीक ना। चलिए दोस्तों बात कर ले हम लोग बॉलिंग सेक्शन से। तो फर्स्ट ऑप्शन है दोस्तों आपके लिए एसा।
84% जनता ने इन्हें टीम में रखा है, लेकिन दोस्तों आप इनका स्टैट्स देख लो सबसे पहले। अभी तक दोस्तों कंप्लीट 16 मैच इन्होंने टी टेन में खेले, जिसमें दोस्तों मात्र इन्होंने 5 विकेट आपको प्रोवाइड किए और कंप्लीट 28 ओवर बॉलिंग किए। तो दोस्तों यदि आप इनका स्टैट्स देखो तो एक चीज क्लियर होता है, वो क्या है दोस्तों, ये विकेट टेकर बॉलर नहीं है। और सेकेंड दोस्तों ये आपको 2 ओवर बॉलिंग करते हैं, ये बात सही है, लेकिन दोस्तों विकेट नहीं मिलता है। हम लोग दोस्तों टीम में क्यों रखेंगे, इसलिए रखेंगे क्योंकि दोस्तों ये हमें विकेट प्रोवाइड करे, बट दोस्तों विकेट इन्हें कम मिलता है, that's why दोस्तों मैं इन्हें ड्रॉप कर रहा हूँ। टीम में आप रखना चाहते हो आप रख सकते हो, सिलेक्शन परसेंटेज हाई है। नीचे से दोस्तों आप बी कादिर को टीम में ट्राई कर सकते हो, एक अच्छे दोस्तों फास्ट बॉलर है। अभी तक 15 मैच इन्होंने टी टेन में खेले हैं, जिसमें दोस्तों इन्होंने बैटिंग से आपको 91 रन स्कोर किए और बॉलिंग से 9 विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और कंप्लीट 25 ओवर बॉलिंग किए हैं। तो दोस्तों एक अच्छे बॉलर है जो 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग भी करते हैं और साथ ही साथ आपको विकेट भी प्रोवाइड करते हैं और दोस्तों 5 से 10 रन आपको बैटिंग से भी दे सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा बी कादिर इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे। एफ नईम को दोस्तों मैं राइट now अपने टीम में रखना चाहूंगा। 2 ओवर दोस्तों कंप्लीट बॉलिंग करता है, एक ओवर पावर प्ले में और साथ ही साथ दोस्तों एक ओवर आपको ये डेथ में बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। एक अच्छे बॉलर है, हेड टू हेड भी रिकॉर्ड दोस्तों इनका बहुत अच्छा है। लास्ट ईयर दोस्तों इन्होंने इन्होंने एसयू के अगेंस्ट 2 विकेट भी लिया था एक ही मैच में, तो इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे। फिर नीचे से दोस्तों आपको पी घोष का ऑप्शन मिलेगा। देखो पी घोष दोस्तों बहुत अच्छे बॉलर है। लास्ट ईयर दोस्तों इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था, 6 मैच खेले थे और दोस्तों 6 विकेट आपको प्रोवाइड किए थे और 10 ओवर कंप्लीट बॉलिंग किए थे। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम क्या है, इस साल अभी तक 2 मैच खेले और दोस्तों दोनों मैच में एक भी ओवर बॉलिंग नहीं किए हैं। तो ऐसे में दोस्तों ये रिक्सी ऑप्शन आपके लिए हो जाते हैं। यदि ये खेले बॉलिंग नहीं की और दोस्तों आपने इन्हें हेड टू हेड में ट्राई कर लिया तो दोस्तों प्रॉब्लम हो जाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों जीएल में ट्राई करना, यदि ये बॉलिंग करेंगे तो विकेट आपको प्रोवाइड कर देंगे, तो ग्रैंड लीग में रैंक आपका अच्छा रहेगा, बट स्मॉल लीग में दोस्तों आप ड्रॉप करके ही चलिएगा। नीचे से आप ए हमीदी को जरूर ट्राई करना, एक दोस्तों ऑलराउंडर खिलाड़ी है और अच्छे विकेट टेकर बॉलर है। रिकॉर्ड देखो तो दोस्तों अभी तक 8 मैच इन्होंने खेला है टी टेन में और 6 विकेट आपको प्रोवाइड कर चुके हैं और कंप्लीट दोस्तों 14 ओवर बॉलिंग किए, तो एक अच्छे 2 ओवर कंप्लीट बॉलिंग करने वाले बॉलर है। टीम में जरूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, आपको पॉइंट जरूर प्रोवाइड कर सकते हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको नीचे से कुछ और प्लेयर का स्टैट्स बता देता हूं जो दोस्तों आपको आगे टूर्नामेंट में हेल्प करेगा। फर्स्ट ऑप्शन रहेंगे दोस्तों आपके लिए एम कमरान। एम कमरान दोस्तों लास्ट ईयर ये बहुत ही अच्छा बॉलिंग कर रहे थे, लेकिन इस साल दोस्तों स्टार्टिंग के 2 मैच में अभी तक किसी भी मैच में बॉलिंग नहीं किए थे। आप इनका रिकॉर्ड देखो तो टी टेन में अभी तक 17 मैच इन्होंने खेला है और 13 विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और कंप्लीट 22 ओवर बॉलिंग किए। तो ध्यान रखिएगा एक दोस्तों अच्छे बॉलर है, यदि ये खेलते तो जीएल में आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन दोस्तों वही प्रॉब्लम है, बॉलिंग करने का चांस कम है, इसलिए मैं स्मॉल लीग में नहीं ट्राई कर रहा हूँ। नीचे से आर जेकब दोस्तों अभी तक एक भी मैच नहीं खेले टूर्नामेंट में, लेकिन दोस्तों ये दोस्तों लास्ट ईयर फाइनल के हीरो थे, ध्यान रखिएगा। लास्ट ईयर दोस्तों फाइनल मैच में इन्होंने 3 विकेट प्रोवाइड किए थे 2 ओवर में। तो दोस्तों एक अच्छे बॉलर है, जब भी दोस्तों खेल जाए टीम में आप कंसिडर कर सकते हो, 4 member 10 member mini GL grand league में।
नीचे से एक और मैं आपको प्लेयर का ऑप्शन बताता हूँ, एच कृष्णा। एच कृष्णा का दोस्तों जो मुझे रिकॉर्ड मिला है, जो स्टैट्स मिला है, वो दोस्तों इनका टी ट्वेंटी का मिला है। टी टेन दोस्तों अभी तक एक भी मैच नहीं खेले हैं। ओवरऑल दोस्तों आप इनका टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड देखो तो बयालीस मैच इन्होंने खेला है, 568 रन स्कोर किए और साथ ही साथ 28 विकेट प्रोवाइड किए हैं। तो दोस्तों जो इनका रिकॉर्ड है बहुत ही शानदार है, ऑलराउंडर वाला रिकॉर्ड है। नाम दोस्तों इनका भले आपको बॉलिंग सेक्शन में दिख रहा है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों इस प्लेयर पे आपके लिए दोस्तों ग्रैंड लीग में गेम चेंजर हो सकते हैं, क्योंकि बैटिंग पोजीशन भी दोस्तों इनका जो रहता है टी ट्वेंटी में वो दोस्तों फोर्थ नंबर पे रहता है, तो फोकस जरूर कीजिएगा। फिर दोस्तों आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा एस खान का और दोस्तों ए सिंह का। एस खान दोस्तों एक अच्छे बॉलर है, स्पिन बॉलर है, टीम दोस्तों इन्हें नहीं खिला रही है और मुझे जहां तक लग रहा है दोस्तों क्योंकि राइट now जो पिच है वो दोस्तों फास्ट बॉलर को ज़्यादा हेल्प कर रहा है, इसलिए दोस्तों एस खान का आज भी दोस्तों खेलने का चांस कम है। आप इनका रिकॉर्ड देख लो तो अभी तक ग्यारह मैच इन्होंने टी टेन में खेला है और आठ विकेट अभी तक आपको प्रोवाइड किया और कंप्लीट तेरह ओवर बॉलिंग की है। फिर नीचे से जो अदर ऑप्शन है ए सिंह का, ए सिंह दोस्तों एक बहुत ही अच्छे बॉलर है, अंडर रेटेड बॉलर है, क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है और दोस्तों इनका खेलने का आज के मैच में चांस है, ध्यान रखिएगा। खेलेंगे तो स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में ट्राई कर सकते हो। रिकॉर्ड देखो तो अभी तक इन्होंने छह मैच खेला है टी टेन में, छह विकेट आपको प्रोवाइड किया और कंप्लीट दस ओवर बॉलिंग की है। तो स्टैट्स को यदि आप ध्यान में रखो तो आपको दो चीज़ मालूम चलता है, एक तो दोस्तों ये विकेट प्रोवाइड करते हैं और साथ ही साथ दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों इस प्लेयर पे आपके लिए गेम चेंजर हो सकते हैं स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। और आप इन्हें ट्राई कैसे करोगे तो ऑलराउंडर सेक्शन से एम जुबार को नहीं तो यू उल्ला को ड्रॉप करके दोस्तों आप इन्हें ट्राई कर सकते हो यदि ये खेल गए तो। बात कर ले दोस्तों कैप्टन बीसी इस मैच के लिए, तो दोस्तों एस से बेहतर आपको कोई अदर ऑप्शन नहीं मिलेगा स्मॉल लीग में कैप्टन के लिए। और बीसी के लिए दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन में आई अमीर दोस्तों आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहेंगे आज के मैच में, ध्यान रखिएगा। जनता दोस्तों एम नाजिर के साथ जा रही है, लेकिन दोस्तों एम नाजिर एक अच्छे स्पिन बॉलर है जो दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा बैटिंग से स्कोर नहीं करते हैं, तो ध्यान रखिएगा। राइट now दोस्तों जो मेरे कैप्टन बीसी होंगे एस सती और दोस्तों मैं बीसी आमिर के साथ जा रहा हूँ। आप दोस्तों नाजिर के साथ जाना चाहते हो नाजिर के भी साथ जा सकते हो। और ग्रैंड लीग के लिए दोस्तों मैं आपको नीचे बॉलिंग सेक्शन से दो ऑप्शन बताऊंगा, एक तो दोस्तों ए अहमद और दोस्तों एफ नईम। यदि दोस्तों SWU की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो जीएल में दोस्तों आप ए अहमद को कैप्टन बीसी कर सकते हो, नहीं तो दोस्तों यदि MTD की टीम फर्स्ट बॉलिंग करती है तो एफ नईम भी दोस्तों एक अच्छे विकेट टेकर बॉलर है, फोकस जरूर कर सकते हो दोस्तों ग्रैंड लीग में, ठीक ना। अभी के लिए दोस्तों आप क्या करो, इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लो और दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखो। स्मॉल लीग का दोस्तों ये मेरा टीम है। यदि दोस्तों टॉस के बाद इसमें से कोई भी प्लेयर नहीं खेलता है और साथ ही साथ दोस्तों जो मैंने आपको एक्स्ट्रा प्लेयर का स्टैट्स बताया है और दोस्तों उनमें से कोई भी प्लेयर खेलता है तो मैं आपको फाइनल और अपडेटेड टीम टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। तो दोस्तों सभी लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। अभी तक दोस्तों आपने ज्वाइन नहीं की हो कोई बात नहीं, लेकिन दोस्तों अब कर लेना। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूँ इस मैच से रिलेटेड, उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों एक बार नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आपको आने वाले वीडियो का इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों आज का जो नेक्स्ट वीडियो है वो दोस्तों इसी टूर्नामेंट का नेक्स्ट मैच का रहने वाला है, तो मिस नहीं कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। Take care, bye bye.